इस दर्ती से बेहन बेटियों की इज़त होती है और एपी सिंग की तरह बेटियों को दमका आनी जाता इस बेटि को एपी सिंग ने जो है वो फंट मीडिया के सामने बत्तमीजी से पेशा करके दमका था जबकि यह बेटि पत्रकार बेटी है बहदुर बेटी है अपनी बेटि को एक्याउन सो रुपे से एक इसको एक आशिरवाद के रूपे दे करके इसका होसला अफजाई कर र बेटी का पूरा मान समान करते हैं मुमीन मलिक सर कमाली कर दिया आपने तो भई बिलकुली पॉल पट्टी खोल के रख दी और जिस दबंगंदात से आप बाते करते हैं वाके में आप लगता है कि आप इंडियन हीरो है और इस देश के बेटे हैं ठीके यह तो क्या कहा मुम दूसरा सीमा हैदर के बेटे ने बहुत टाइम पहले सीमा हैदर की पोल खोल दी थी कि क्या करती थी पाकिस्तान के अंदर ठीके वो सारी चीजे मापको लाई प्रूफ दिखाने वाली हो ठीके जो फरहान का statement आया है सीमा हैदर के लिए तो कहां उस statement को देखकर आप अंडा के उपर तुझे क्या पता कि माई क्या होती है है न तुझे ये तो खुदा की रहमत समझ भगवाल की रहमत समझ की तुझे मा बना दिया तुझ जैसी को तो मा बनने का भी अधिकार नहीं है आयरा समस्तो नमस्कार आदाफ शिशेकाल मैं किराइम एंकर साक्षी एक बार फिर आपके सामने हाजिर हूँ बगोडी हैदर के जूटों का परदा फास करने के लिए और जूटों का पोश्मार्टम करने के लिए सबसे पहले तो बता दो कि मौमीन मलीक सर ने कहा क्या कहा मौमीन मलीक सर का कहना है बकोल मौमीन मलीक जी के उन्होंने कहा है कि केस लेने से पहले उन्होंने गुलाम हैदर का साओधी में वेरिफिकेशन करवाया था कि यह किस तरह का बंदा है दूसरा उन्होंने पता करवाया जब उन्होंने तप्तिस करवाई कि गुलाम हैदर एक बेहधी इमानदार सच्चा और महनती इंसान है ठीक है उन्हें लगा कि कहीं वो गलत आदमी का केस तो नहीं ले रहे फिर उन्होंने सोचा कि नहीं मुझे इसका केस जरूर करना पड़ेगा क्योंकि जरूरत है इसे एक क्योंकि मुवमीन मलीक साब तो सच्चे वकील है वही तो उन्हें तो सच्चे लोगों का केस लेने में ज़्यादा मज़ा आता है ओओ मुबाइल क्या कोई नहीं तो मुवमीन मलीक सार ने ये सारी बाते एक वीडियो के दुवारा बताई है ठीक है मुवमीन मलीक सार की बक आप लोगों को यकीन ने आ तो प्लीज सुनिए पहले मम्मी तो वक्ती नहीं देती ना वहां पर देती थी अच्छे बस पूरा दिन बात में रहती थी महां किसे बात करती थी पापा से सिर्फ सचिन से सुन लिया बच्चे भगवान का रूप होते हैं हमने तो नहीं सिखाया यह हमने तो नहीं सिखाया तो कहती है बच्चों से जूट बुलवाते हैं बोल दिया बच्चे ने कि ना यहां पर समय देती है न वहां समय देती थी इसको कहते है अच्छी मा बताए मुझे बारत सरका villiya यह मैंने तो मैंने तो not an इंटर्वियू यह एंटर्विव इंटर्वियू कि वैरल हुआ था उस टाइम भी हुआ था और आज भी वैरल हुआं ठीक ए तो क्या माई अरे मा तो अपना पूरा तन मंधन अपना बच्चे के लिए अपना पूरा समय समर्पित कर देती है अरे मा उने तो बड़ी बड़ी नोकुरियां छोड़ दी अपने बच्चों की परवरिश करने के लिए अपने करियर तक दाओ पे लगा दिये बच्चों की परवरिश करने के लिए और तू बच्चों को थोड़ा सा वक्त भी नहीं देती थी हाँ गुलाम हैदर वहाँ कमाता था गुलाम हैदर वहाँ तेरी अयासियों के लिए पैसा बतोरता था विचारा और मतलब तू यहाँ अपनी अयासियों में उसे उड़ाती थी और बच्चों को टाइम भी नहीं देती थी तू तू पूरा दिन रील बनाने में पूरा दिन टिक टोक बनाने में निकालती थी अरी शरम आनी चाहिए तू जैसी महिला को शरम आनी चाहिए ठीक है ना क्योंकि ऐसी महीलाएं कभी समाज में कोई अच्छा मुकाम हासिल नहीं कर पाती और ऐसी माओं को अधिकार भी नहीं है कि वो एक माँ भी बने ठीक है पता नहीं कौन से रब की तुझ पर महरवानी हो गई कि जो तुझ माँ बन गई वो गुलाम हैदर के नसीब थे जो एक पिता बना पिता बना भी एक शोभाग्य की बात होती है आया समझ में लेकिन उसे ये नहीं पता था कि तुझ बच्चे दूर कर देगी और हाँ मुमिन मलिक सर ने कहाँ कि सीमा हैदर की माँ ने दूद नहीं पिलाया था अगर सीमा हैदर का पती गुलाम हैदर थोड़ा भी चालाख होता तो सीमा हैदर के उकात नहीं थी वो बाक्य इंदुस्तार आजाती ना ना क्योंकि मैं आपको एक बात बता दूँ जिनके पती तेज चलाख हराम होते है न उनकी बीविया तो फाल ने लिकारत क्योंकि वे ठोक पीट के तैयार रहते हैं लेकिन गुलाम एदर वेचारा ठहरा एक सीधा सच्च इंसान ठीक है और इस महिला ने उसकी सरीफाई का उसके सीधे होने का इस महिला ने फायदा उठाया इस महिला ने फायदा उठाया आया ना समझ इस महिला ने फायदा उठाया तो मैं क्या बता हूँ आपको जिस तरह की ये महिला है मैंने अभी इसकी बेटे का स्टेटमेंट दिखाया और मुमिन मलीक साहब ने बिलकुल सही कहा अगर गुलाव एदा थोड़ा सा तिर्चा होता ना तो इसकी ओकात नहीं थी ये हिंदुस्तान तो जोड़ो अगर अपने कराची से लाहोर भी पहुँच जाती इतनी वियोकात नहीं थी इसके और सुनने सीमा है जाना तो तुझे पाकिस्तानी है बेटा जाएगी तो तु पाकिस्तानी यहाँ तेरे जैस्यों की जगा नहीं है क्योंकि बारत एक आवन और शांती का देश है बारत को सोने की चिडिया ऐसे ही नहीं कहा जाता बारत संस्कारों का देश है आया समझ लेकिन तुझे जाना होगा पाकिस्तान आया और देख तेरा यह बेटा बोल रहा है न ठीक है यह तेरा बेटा ही बोल रहा है आया समझٹ और देखो गुलाम एतरने सारी वीडियोज, फोटो थीतु में अपने बच्चों के दिखा दिए यह तो कहती दी एक फोटो को ही दिखा दिया इस्ने बेचारे बेचलों गुलाम ने सारे फोटोस दिखा दिए ठीक है तो कितना जूट पकड़े तेरी बहन आती है लाइव पे तो तू कह देती है मेरी बहनी नहीं है खमाल यार हाद यार तुझसे तू सच्ची तो वही कैसी लगी आपको वीडियो आपको यह दिखाना था एक प्रूफ तो वीडियो को ला बगाई